Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स के बारे में और सीखेंगे कि किस तरह से इजीली हम उनको याद रख सकते हैं। तो याद रखने के लिए जो ट्रिक है उससे आप ये ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स को काफ़ी आसानी से याद रख सकते हैं। तो ये वीडियो लेक्चर को अच्छे से देखने के बाद आपको जो है वो काफ़ी आसानी से याद रख पाएंगे आप ये ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स को। तो सीखते हैं ये वीडियो लेक्चर में about the blood clotting factors. Expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on PharmaRocks. तो ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS की जो एंड्रॉइड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे, Apple iPhone app on app store, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझिए ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स। तो ब्लड क्लोटिंग सबसे पहले क्या है वो आपके माइंड में क्लियर होना चाहिए कि ब्लड क्लोटिंग को ब्लड कोएगुलेशन प्रोसेस भी कहा जाता है कि जब जो ब्लड है वो किसी भी ब्लड वेसल्स में से बाहर निकलता है तो कुछ समय के बाद वो सेमी सॉलिड या फिर जेल के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है कि जिसको हम कहते हैं उसका क्लोटिंग होना, और फिर आगे जाके वो फिर कंप्लीटली सॉलिड फॉर्म में भी कन्वर्ट हो जाता है। तो it is a process that changes the circulating substance within the blood into an insoluble gel. और ये ऐसी जेल में कन्वर्ट हो जाएगा कि जो इनसॉल्यूबल रहेगा, and the gel plug leaks in a blood vessels and stop the loss of blood. और जो जेल का प्लग्स तैयार हो जाते हैं जो वो जब भी कोई ब्लड वेसल्स ब्रेकडाउन होती है तो ब्लड लॉस ना हो तो इसलिए वहाँ पे अपना एक लेयर बना देगा प्रोटेक्टेड, जिसके कारण एक्सेसिव ब्लड लॉस नहीं होता। जिस तरह से ये ब्लड वेसल्स है, समझो कि किसी कारण सर वो ब्रेक हुई है तो यहाँ पे समझो कि ये ब्रेकेज तैयार हो गया है तो यहाँ से ये जो ब्लड है वो बाहर निकल जाएगा। बट क्लोटिंग के कारण जो ब्लड क्लोटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल जो सेल्स होते हैं जिसको हम कहते हैं प्लेटलेट्स, तो प्लेटलेट्स वहाँ जमा हो जाएंगे और साथ ही वहाँ पे फाइब्रिन के जो फाइबर्स अपना एक उनके ऊपर प्रोटेक्टेड कवर तैयार कर देंगे कि जिसके कारण उसको अच्छे से वहाँ पे होल्ड करके रखेंगे प्लेटलेट्स को, कि जिसको हम कहते हैं प्लेटलेट प्लग्स तैयार होना या फिर जेल प्लग्स तैयार होना। तो उसके बाद जो ब्लड लॉस है वो काफ़ी कम हो जाता है एंड स्टॉप हो जाता है ब्लीडिंग। तो क्लोटिंग के लिए जो रिस्पॉन्सिबल फैक्टर है कि ये जो फैक्टर्स कि टोटल थर्टीन फैक्टर होते हैं वो आपको अच्छे से याद रखने होते हैं कि जो टीचर्स आपको वाइवा के अंदर भी पूछते हैं।
एज वेल एज आपको थियरी एग्जाम में भी पूछा जाता है ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स के बारे में एंड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तो ये वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी हम कह सकते हैं ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स। तो इसके लिए जो ज़रूरी है कि कोएगुलेशन फैक्टर्स का होना, calcium का होना एंड और phospholipids. तो coagulation factors की जिसको हम क्लोटिंग फैक्टर्स भी कहते हैं, तो इनको किस तरह से इजीली आप याद रख सकते हैं। तो ट्रिक जो ये है कि ट्रिक का जो सेंटेंस सबसे पहले आप ध्यान रखें। ट्रिक का जो सेंटेंस है ये है कि Freshers Party Tonight, ये उसका एक फर्स्ट सेंटेंस याद रखना है। उसके बाद come let's sing and also call seniors please have a fun, कि जो Freshers Party को आपको माइंड में इमेजिन करना है कि Freshers Party है आज रात, तो freshers party tonight, come let's sing and also call a seniors and please have a fun. तो ये सभी को किस तरह से क्लोटिंग फैक्टर्स के साथ जॉइंट कर सकते हैं हम, तो वो आप समझते हैं। तो ये देखिए सबसे पहला जो वर्ड है आपका कि Fresher, तो फ्रेशर्स के अंदर आ जाएगा clotting factor first, that is a fibrinogen की। यहाँ पे देखिए fibrinogen की जो हमारा फर्स्ट क्लोटिंग फैक्टर, तो एफ फॉर हो जाएगा fibrinogen, तो Freshers Party का एफ मतलब कि fibrinogen. फिर सेकंड पी, तो prothrombin की जो हमारा सेकंड ब्लड क्लोटिंग फैक्टर है that is here. तीसरा वर्ड हम देखें तो वो है tonight, फ्रेशर्स के बाद पार्टी और तीसरा है tonight. तो tonight का टी फॉर यहाँ पे हो गया हमारा तीसरा फैक्टर tissue factor कि जिसको tissue thromboplastin भी कहा जाता है, tissue factors भी कहा जाता है। तो ये हो गया क्लियर। उसके बाद चौथा फैक्टर मतलब कि कम ऑन या फिर कम, तो कम ऑन या फिर कम, तो उससे हो गया ये सी फॉर calcium. फिर लेट्स, तो लेट्स के लिए हुआ आपका ये labile factor, लेट्स के लिए होगा ये लेबाइल की फैक्टर फॉर calcium की जो आयोनाइज फॉर्म में होता है calcium C A plus two, क्योंकि calcium की भी यहाँ पे ज़रूरत होती है ब्लड क्लोटिंग के लिए, तो सी ए प्लस टू हो गया आपका कम ऑन पर से, लेट्स पर से labile factor, labile factor को दूसरा प्रो एक्सेलेरिन भी कहा जाता है, तो लेबाइल हो गया। उसके बाद देखिए सिंग, लेट्स के बाद है सिंग, तो एस फॉर stable factor, तो जो छः नंबर का फैक्टर है वो तो unassigned है, इसे डायरेक्टली जो सेवन नंबर का फैक्टर आपका हो गया कि stable factor या फिर प्रो कन्वर्टिंग जिसको कहा जाता है। तो यहाँ तक आपका ये क्लियर हो गया। अब बाकी के फैक्टर समझिए कि नंबर एट के लिए, तो नंबर एट के लिए जो यहाँ पे लिखा है एंड, एंड ऑल्सो, तो ऑल्सो के लिए हो गया ये anti haemophilic factor A number eight. Number nine वाला मतलब कि कॉल, ऑल्सो कॉल, तो call C for Christmas factor. यहाँ पे भी देख सकते हैं ये वाले टेबल में कि Antihemophilic फैक्टर के बाद Christmas factor की जिसको हम नंबर नाइन कहते हैं और जिसको प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन कंपोनेंट भी कहा जाता है। उसके बाद नंबर टेन कि जिसको लिखा है कि एक्स नंबर टेन, तो उसके बाद आया वर्ड ये सीनियर, तो सीनियर पर से Stuart Power factor. Number eleven please, P for plasma thromboplastin and antecedent, और ट्वेल्व नंबर पे है प्लीज़ हैव ए फन, तो प्लीज़ पर से तो प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन हो गया, हैव पर से आपका होगा ये Hageman factor, तो ये जो हो गया number twelve that is Hageman factor. और लास्ट मतलब फॉन, तो F for fibrin stabilising factor. तो इस तरह से ये ट्रिक से आपके ये total thirteen blood clotting factors आसानी से याद रहेंगे। तो ट्रिक से याद रखने के लिए ट्रिक्स को आप दो तीन बार ये सेंटेंस को अच्छे से याद रखें और उसको सामने ये BLOOD CLOTTING FACTORS के साथ अच्छे से मैच करके आप जो इसको याद रख सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखने के लिए ट्रिक तो आपके पास है, बट ये ट्रिक्स के लिए ज़रूरी है कि ये वाला जो टेबल है उसका ऐसा हो तो आप घर पे एक ऐसा बैनर जैसा बना लीजिए या फिर चार्ट भी बना सकते हैं। और ये जो चार्ट है वो आप अपने रूम के अंदर लगा सकते हैं कि जो BLOOD CLOTTING FACTORS के ऊपर रहेगा। तो ये फैक्टर्स जब आप इस तरह से अच्छे से रोमन सिंबल के वाइज वो चार्ट में लिख देंगे, साथ ही वहाँ पे ट्रिक भी लिख दीजिए। और जब भी समय मिले, जब भी आप फ्री हो, तो ये फैक्टर्स के ऊपर जब भी आप एक बार रिवीजन करेंगे तो भी आसानी से ये फैक्टर्स आपको याद रह जाएंगे, because revision ही एक की रहती है कि ट्रिक्स के साथ साथ रिविजन्स भी रेगुलर करना ज़रूरी है। साथ ही ऐसे स्मार्ट आइडियाज़ को यूज़ करना कि जिससे आप इजीली इस टाइप के टॉपिक्स वगैरह को याद रख सके। तो यहाँ पे हमने ट्रिक्स के बारे में सीखा। नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर रहेगा उसमें हम डिटेल में blood coagulation process, क्लोटिंग किस तरह से होता है, कैसे फाइब्रिन इन्वॉल्व होते हैं, कैसे प्लेटलेट्स जमा होते हैं, वो सब सीखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक यूज़ करिए ऐप PHARMAROCKS, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture, join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स, एक्सेस करिए study material, test series and the video lecture on app PHARMAROCKS। तो एंड्रॉयड यूज़र है तो डाउनलोड करिए Android app Google Play Store पे। आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे। So good luck and all the best.